अस्सलाम वालेकुम, Instrument Solutions चैनल से मैं हूं तुहिन। सामने आप दो टैंक देख रहे हैं, एक है close tank और एक है open tank. और ये टैंक का लेवल मेजरमेंट करने के लिए DP transmitter means differential pressure transmitter use करता है। तो ये टैंक का लेवल मेजरमेंट करने के लिए ये डिफरेंशियल प्रेशर ट्रांसमीटर क्यों यूज़ करता है और इसमें दो पोर्ट रहता है, एक है एलपी और एक है एचपी मीन्स हाई प्रेशर और लो प्रेशर। ये दो पोर्ट का क्यों यूज़ करता है और इसका बारे में डिटेल्स आपको आज का वीडियो में अच्छा से दिखाने के लिए ट्राई करूँगा। तो चलिए हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए, ये लेवल मेजर करने के लिए हम लोग दो टाइप का टैंक यूज़ करता हूँ, एक है close tank और एक है open tank. जैसा भी आप ये पिक्चर पे देख रहे हैं, हमारा लेफ्ट साइड में है close tank और राइट साइड में है open tank. तो ये जो close tank है इसमें इसका चारों साइड से कवर रहेगा और जो ओपन वाला टैंक इसका ऊपर साइड में कुछ कवर नहीं रहेगा, मीन्स इसका ऊपर साइड पूरा ओपन रहेगा। तो नॉर्मली क्लोज और open tank ऐसा टाइप का रहेगा। तो ये open tank का लेवल मेजरमेंट करने के लिए हम लोग को इसका रेंज पॉजिटिव से लेना पड़ेगा, मतलब आ, इसका जो रेंज है ये ज़ीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। मान लीजिए इसका रेंज ज़ीरो से 5000 एम एम डब्ल्यू सी या ज़ीरो से 10,000 एम एम डब्ल्यू सी, मतलब इसका जो रेंज वो ज़ीरो से पॉजिटिव में जा रहा है, मतलब ज़ीरो से ऊपर का साइड में जा रहा है। और ये close tank का लेवल मेजरमेंट करने के लिए इसका रेंज नेगेटिव से लेना पड़ेगा, मतलब इसका range minus ten thousand to zero M M W C या minus five thousand to zero M M W C इतना होगा, क्योंकि इसका रेंज जो ज़ीरो से नीचे का साइड में आ रहा है, मतलब माइनस का साइड में जा रहा है, इसलिए हम लोग के close tank में जो इसका लेवल ये नेगेटिव में मेज़र करता हूँ। तो ये चीज़ आप ध्यान से याद रखना, ये जो open tank का लेवल मेजरमेंट करने के लिए हम लोग को इसका रेंज पॉजिटिव से लेना पड़ेगा और एक close tank का लेवल मेजरमेंट करने के लिए इसका रेंज नेगेटिव से लेना पड़ेगा। तो एक close tank के लिए लेवल कैसे मेजर किया जाता है, चलिए वो पहले आपको दिखाता हूँ। देखिए, ये close tank के लिए हमारा लेवल ट्रांसमीटर का दोनों पोर्ट यूज़ करना पड़ेगा, मतलब एचपी और एलपी ये दोनों पोर्ट ही यूज़ करना पड़ेगा। ये जो एचपी वाला पोर्ट है ये हमारा जो टैंक है टैंक का नीचे से कनेक्ट होगा ट्रांसमीटर में, और जो एलपी वाला पोर्ट है ये हमारा टैंक का ऊपर साइड में कनेक्ट होगा, क्योंकि ऊपर साइड में लो प्रेशर रहता है। तो अभी क्वेश्चन है, ये close tank के लिए हम लोग क्यों ट्रांसमीटर का दोनों पोर्ट ही यूज़ करता हूँ। तो देखिए, एक close tank को ऊपर से कवर करने के टाइम इसका अंदर एक प्रेशर क्रिएट होता है और ये एयर प्रेशर टैंक को कवर करने के टाइम इसका अंदर रह जाता है और इसका वजह से close tank का टॉप साइड और बॉटम साइड में एक डिफरेंसेस प्रेशर क्रिएट होता है। और ये प्रेशर डिफरेंस को मेजर करने के लिए अभी एक डिफरेंशियल प्रेशर ट्रांसमीटर चाहिए। तो मैं पहले ही बोला था, हमारा close tank का जो नीचे वाला का टैपिंग ये हमारा ट्रांसमीटर का एचपी साइड में कनेक्ट होगा और हमारा ट्रांसमीटर का जो एलपी साइड ये हमारा close tank का ऊपर साइड से कनेक्ट होगा। और ऐसा क्यों होता है, चलिए वो आपको दिखाता हूँ। देखिए, एक close tank में वाटर या लिक्विड फिल करने के बाद इसका पूरा प्रेशर नी-, नीचे का साइड में आएगा, मतलब एचपी वाला टैपिंग पे आएगा। तो देखिए, इसका, आ, पानी का लेवल जितना ऊपर का तरह जाएगा इतना प्रेशर ही इसका एचपी साइड में आएगा। और ये open tank के लिए हम लोग हमारा जो open tank है इसका नीचे साइड मतलब बॉटम साइड से एचपी साइड लेके ट्रांसमीटर में कनेक्ट करता हूँ और ये जो एलपी साइड है इसको ओपन करके एटमॉस्फेरिक में छोड़ देता हूँ, क्योंकि हमारा जो ओपन वाला टैंक है इसका ऊपर में कुछ कवर नहीं रहता है और इसके लिए इसका अंदर डिफरेंसेस प्रेशर क्रिएट ही नहीं होता है। तो आप लोग चाहिए तो ये जो एलपी वाला पोर्ट ये हमारा, आ, टैंक का ऊपर साइड में ट्यूब के साथ कनेक्ट करके रख सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। आप चाहिए तो ट्यूब कनेक्ट कर सकते हैं क्या ट्यूब कनेक्ट नहीं भी कर सकते हैं, इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम लोग एलपी वाला साइड को एटमॉस्फेरिक एयर में छोड़ देता हूँ। तो इसके लिए हम लोग ओपन और close tank में डिफरेंशियल प्रेशर ट्रांसमीटर को यूज़ करता हूँ। तो ठीक है, मेरा लगता है आज का वीडियो में ओपन और close tank में हम लोग डिफरेंशियल क्या डीपी ट्रांसमीटर को क्यों और कैसे यूज़ करता हूँ वही आपको अच्छा से समझाने के लिए ट्राई किया। तो मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को जरूर ऑन कर दीजिए। फिर मेरा नेक्स्ट वीडियो वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।